आपको फिर से दोहराता है, मतलब जो कांड हमने पहले किया था।
सो फाइनली 16 सालों के लंबे इंतजार के बाद फिर से Hera Pheri 3 की शूटिंग स्टार्ट हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, Hera Pheri 3 एक बॉलीवुड कॉमेडी फिल्म होने वाली है। ये फिल्म हेरा फेरी पहला पार्ट और दूसरा पार्ट की सीक्वल बनने जा रही है। बात करें इस फिल्म में पहला पार्ट जो साल 2000 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में सुनील शेट्टी, परेश रावल और अक्षय कुमार की तिगड़म जोड़ी में जमाकर धमाल मचा दिया था। लोग अभी भी इस फिल्म को देखने में मजबूर कर दिया। Hera Pheri 3 में श्याम, बाबूराव और राजू की जुगलबाजी को अभी तक कोई भूल नहीं पा रहा है। इस फिल्म को देखने के लिए काफी सारे लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं और अब इंतजार की घड़ी खत्म हो गई है, क्योंकि अब जल्दी Hera Pheri 3 भी आने वाली है। इस फिल्म को प्रियदर्शन ने डायरेक्ट करेंगे और लिखित निरंजन वोरा ने इस फिल्म की स्टोरी लिखित करेंगे। लेकिन इस फिल्म की और एक बड़ी अपडेट सामने आ चुका है। अपडेट के बारे में बताने से पहले इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और आखिरी तक इस वीडियो को जरूर देखें। आइए शुरू करते हैं। Hera Pheri पार्ट 3 में अब अक्षय कुमार को देखने नहीं मिलेगा, क्योंकि अक्षय कुमार के जगह में kartikaaryan नजर आएंगे। जी हाँ, अक्षय कुमार को एक के बाद एक फिल्म मिलती जा रही है, उसी वजह से अक्षय कुमार बिजी रहते हैं। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, आखिर अक्षय कुमार इस फिल्म में क्यों देखने नहीं मिलेगा। इस फिल्म में अक्षय कुमार को लेकर बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे हैं। खबरों के मुताबिक से ये पता चला है, परेश रावल ने ट्विटर पर इस बार अक्षय कुमार की जगह में kartikaaryan को देखने मिलेगा करके ट्वीट किए हैं। बात करें इस फिल्म की रिलीज डेट, इसी साल 15 अगस्त को देखने मिलेगा करके खबर आ रही है, लेकिन अभी तक डेट फिक्स नहीं किया गया है। Hera Pheri 3 फिल्म को फिरोज नाडियावाला ने प्रोड्यूस करने वाला है। अब इस फिल्म को देखने के लिए आप लोग कितना एक्साइटेड हो हमें कमेंट में जरूर बताएं। अगर इस वीडियो पसंद है तो एक लाइक जरूर कर लेना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।